नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ छवी विद्वा महिला ने द्वैश पून कारवाई कारोप लगाकर रेस्टोरेंट तोडने पर इंदौर कलेक्टर को दिया शिकायती आविदन निपानिया छेत्र के तुलसी नगर का मामला पेडित महिला ने तहसीलदार नगर निगम के बिल्डिंग इंस्पेक्टर एवाम संस्ता अध्यक्ष के खिलाफ लिखित शिकायत की है हाली में 31 जनवरी को इंदोर के निपानिया छेत्र में तुलसी नगर के ही दीस सेक्टर स्थित यस बॉस दफूट को और नामक रेस्टोरेंट को नगर निगम के माध्यम से तोड़ दिया गया था उक्तोर रेस्टोरेंट का संचालन विद्वा महिला मीरा मालविय पती स्वर गिये संतोष मालविय द्वारा वर्ष 2020 से किया जा रहा था इस मामने में महिला ने गुरुवार को जुनी इंदोर तैसिलदार जब्दीश रंधावार नगर निगम के विजय नगर जोन में पदस्त बिल्डिंग इंस्पेक्टर सतेन रिसिंग राजपूत तुलसी नगर वेलफेर संस्था के अध्यक्ष राजजिश तोमर एवं कारोप लगाते हुए इंदोर कलेक्टर आशीश सिंग के समक्ष शिकायती आवेदन दिया है पेडित महिला मीरा मालविये ने मीडिया से चर्चा में बताया है कि उक्त मामले में मेरा प्रक्रण जुनी इंदोर तैसिलदार जगदीश रंधावा के यहां विचारा धीन था जे उक्त एक हजार स्क्वार फिट जगा रेसुरेंट के लिए ममता ब्रम्हे द्वारा किराय पढ़ दी गई थी जिनका एग्रिमेंट पूर्व में उनके दिवंगत पती दीपक ब्रम्हे द्वारा मेरे वह मेरे दिवंगत पती संतोश मालविये से किया गया था बाद में कि एक मात्र साधन को नश्ट कर दिया गया महिला ने बताया है कि उसकी दो बेटियां और एक बेटा है वधिमागी बिमारी से ग्रसित सास भी है ऐसे में अब उनके लिए आगे का जीव अन्यापन करना कठेन हो गया है उसने अपना घर LIC हाउसिंग फाइनेंस में और जेवर गिरवी रखकर उप्त रेस्टरेंट का सेटप बनवाया था महिला के पती की कोविट से मनत्यू हो चुकी है फीरित महिला मीरा मालविये ने कलेक्टर आशीश सिंग से दोशियों के खिलाव सक्त कानूनी कारवाई करने एवां मामरी के अ देख राजेस्तोमर जी वह आये दिन दमकाते रहते हैं मुझे गंदी गंदी मतलब ऐसी वर्ट्स यूज करते जो आपको बता भी नहीं सकती तो बस यह सरसे निवेदन है मैंने आवदन दिया हुआ है कि मेरे सुन्माई की जाए यह जो आपने किन से लिया था में विस तर करने का टाइमिंग आया तब से लोग मेरे पीछे पड़े गए तो यहीं निवेदने कि यह तो मुझे इसके लिए आप कुछ करवा दें इसको सभा पागे लिए कि मुझे पहने से को है जान deberी जी गई तीम जो नुन अभी वोला है कि सड़क्य जेर अने तो मुझे तो को जान कारे निए ती ना पोसे रियां में तो मेरे ही तो ड़ा गया है के ओफ खोना काहई लगती है सर्कुंकि बाता ही नहीं गा ना गर मुझे ला तो कुछ जानकारी दिए रंधावा जानकारी मांगने का पाउजे तो मुझे उन्हान कुछ जानकारी नहीं दिये वही ना वो आई दिन धमकाते रहते हैं मेरा रेंट एगरिमेंट है लेंड ओनर से वो लोग कुछ नहीं बोलते हैं आया दिन ये आया दिन वो लोग धमकाते रहते हैं आके कि हम आप इसको अटाये ले तुम आपके साथ तुछ भी गजा थरकत कर देंगे या पतलब जो भी ह तुम आपके साथ चीजें वो लोग बोलते हैं जिसका मेंने ठाने में दिया हुआ भी है तो कोई कारण नहीं बताया उनसे मेंने सारी चीजा मांगी जिसका मेरे रपस वीडियो भी है और जो धमकाने आते हैं उसका फुटेज भी है और ये मामला जहां न्यायले में है उस कुछ तो यहां से भी मिला नहीं है तो अन्दर का जो है वो चालू है बाहर तो पुरा अस्ते वेस्ते कर दिया है जिसका अरण से मेरा नाम भी खराब हुआ है और जो कि अब में बिल्कुल मत बहुत बेसाहरा हो चुके हो तो अपनों को सहीं निवे दने कि अकर आप पहु चाहे कि जलजदे इसके जात की जाए और मेरे सुनवाई की जाए कि मुझे न्याय मिले मैं बस न्याय चाहती हूं सर से और कुछ निके कि मेरा एक मातर एक साहरा है कमाने खाने करें बच्चे पालना का नहीं तो सिवाय आत्म हत्त्या के मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन न हुआ हुआ है